फ्रेंड्स, अगर आप अपना photo studio shop के लिए एक photo printer लेना चाहते हो और इस चीज़ को लेकर अगर आप कंफ्यूज्ड हो तो फिर ये वीडियो देखने के बाद आप इजीली डिसीज़न ले पाओगे। इस वीडियो में मैं सिर्फ दस हज़ार से लेके बीस हज़ार के अंदर मार्केट में मिलने वाला बेस्ट photo printer के बारे में बात करूंगा। वैसे तो मार्केट में बहुत सारा कंपनी का printer है, लेकिन अगर आपको लो प्राइस में बेस्ट क्वालिटी फ़ोटो प्रिंट करके ज़्यादा प्रॉफिट कमाना है तो फिर सबसे पहला जो नाम आता है वो है एप्सन। इस वीडियो में मैं मार्केट में सबसे ज़्यादा बिकने वाला एप्सन का तीन मॉडल के बारे में बात करूंगा जो आपका photo studio के लिए बेस्ट होगा। सबसे पहला एप्सन का जो मॉडल आता है वो है Epson PictureMate P M two four five. Market में इसका प्राइस बारह हज़ार से तेरह हज़ार के अंदर ये printer आपको मिल जाएगा। इसका print resolution five seven six zero D P I. इसके अंदर आपको two point five inch tiltable screen मिल जाएगा। printer के अंदर आपको डायरेक्ट मोबाइल फ़ोन या फिर एसडी कार्ड से प्रिंट करने के लिए एसडी कार्ड का एक स्लॉट है और कनेक्टिविटी के लिए 2.0 यूएसबी कनेक्टिविटी आपको मिल जाएगा। लेकिन इस printer में आपको वाईफाई का सपोर्ट नहीं मिलेगा। आउटडोर प्रिंट के लिए ये printer बहुत सूटेबल है क्योंकि इसके अंदर रिचार्जेबल बैटरी लगा के आप एक प्लेस से दूसरा प्लेस में जाकर प्रिंट कर सकते हो, लेकिन आपको इसके अंदर इनबिल्ट बैटरी नहीं मिलेगा। आपको मार्केट से ख़रीद के इसमें बैटरी लगाना पड़ेगा। ये printer maximum four six page का फ़ोटो प्रिंट कर सकता है, जिसमें थर्टी सेवन सेकेंड्स ही लगाता है और एक पेज में लगभग बारह रुपया कॉस्टिंग आता है। इस printer के अंदर जो इंक कार्ट्रिजेस लगता है, जिसका प्राइस है तेरह सौ रुपया। इसके साथ साथ आपको वन फिफ्टी सीट्स का प्रीमियम ग्लॉसी एप्सन का फ़ोटो पेज फ्री में मिलेगा, जिसका साइज़ होगा फोर बाई सिक्स। लेकिन इस printer में से आप सिर्फ photo paper glossy ही निकाल सकते हो। और इसका प्रिंट क्वालिटी के बारे में अगर हम बात करें, ये printer से निकाला हुआ प्रिंट बिल्कुल वाटरप्रूफ, फेड और स्क्रैच रेजिस्टेंस होगा। और पिक्चर का जो ग्लेज है, कंपनी का दावा है वो 200 साल तक रहेगा। एप्सन का दूसरा जो मॉडल आता है वो है एप्सन पिक्चरमेट 520। ये पहले वाला मॉडल का अपग्रेडेड वर्जन है। आज के डेट में अमेज़न या फ्लिपकार्ट से ये printer आपको चौदह हज़ार दो सौ में मिल जाएगा। वैसे तो इस printer का भी फीचर्स बिल्कुल सेम है, लेकिन इसके अंदर और कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स डाला गया है। एक्स्ट्रा फीचर में से इसके अंदर आपको वाईफाई का सपोर्ट मिल जाएगा। इसके अंदर फोर सिक्स तो ये प्रिंट करता ही है और इसके साथ साथ आपको फाइव सेवन पेजेस का प्रिंट आउट का सपोर्ट भी मिलेगा। इसके अंदर आपको rechargeable lithium ion battery inbuilt मिलेगा। ये printer भी आउटडोर प्रिंट के लिए सूटेबल है और इस printer का स्पीड थोड़ा सा बेहतर है। एक फोर सिक्स पेज का प्रिंट आउट में ये printer थर्टी सिक्स सेकंड लगाता है और एक फोर सिक्स पेज का प्रिंट आउट का कॉस्टिंग भी लगभग सेम ही है, दस से बारह रुपया। इस printer के अंदर जो कार्ट्रिजेस लगता है, जिसका मार्केट प्राइस है ग्यारह सौ रुपया, लेकिन इस कार्ट्रिजेस के साथ आपको Photo Paper फ्री में नहीं मिलेगा। और इस फ़ोटो का भी वाइब्रेंसी अप टू 200 इयर्स रहेगा। नेक्स्ट जो मॉडल आता है वो है Epson L eight zero five. Market में एप्सन का जितना भी photo printer बिकता है उनमें से सबसे ज़्यादा बिकने वाला photo printer है Epson L eight zero five. Maximum सभी photo studio के पास एप्सन का ये मॉडल है। सत्रह हज़ार से अठारह हज़ार के अंदर ये printer आपको मिल जाएगा। इस printer का भी print resolution five seven six zero D P I है, लेकिन इस printer के अंदर और कुछ कुछ खामी है और एक्स्ट्रा फीचर्स भी है। जैसे कि इस printer के अंदर आपको कोई भी इनबिल्ट डिस्प्ले नहीं मिलेगा। आउटडोर प्रिंट के लिए ये printer सूटेबल नहीं है क्योंकि इसके अंदर आपको बैटरी लगाने का ऑप्शन नहीं मिलेगा, लेकिन इसके अंदर आपको वाईफाई का सपोर्ट मिल जाएगा। इसके अंदर से आप four six five seven A four legal page print कर सकते हो। ये printer आपको बॉर्डरलेस प्रिंट का फीचर्स भी प्रोवाइड करता है। Epson L eight zero five ये एक इंक टैंक printer है। इसके अंदर सिक्स कलर का इंक बॉटल लगता है, पर बॉटल का प्राइस आपको सिक्स हंड्रेड में ओरिजिनल इंक मिलेगा। इस printer का प्रिंटिंग कॉस्ट एक फोर सिक्स पेज प्रिंट आउट का कॉस्ट मैक्स टू मैक्स दो रुपया आएगा। इस printer में से आप Photo Paper Glossy तो निकाल ही सकते हो और इसके साथ साथ आप स्टिकर शीट और नॉर्मल डॉक्यूमेंट्स भी प्रिंट कर सकते हो। इसके अंदर जो एक्स्ट्रा फीचर्स डाला गया है, जो बहुत ज़्यादा यूज में लिया जाता है आजकल, वो है pvc card का प्रिंट का ऑप्शन। मार्केट में से आप एक pvc tray और Epson L two six zero का ड्राइवर लगाकर आप इस printer में से pvc card भी प्रिंट कर सकते हो। देखिए फ्रेंड्स, अगर आपको ए फोर या लीगल पेज से बड़ा पेज प्रिंट करना है, जैसे कि ए थ्री पेजेस प्रिंट करना है, तो एप्सन का और एक जो मॉडल आता है एप्सन एल अठारह सौ, वो आप ले सकते हो, लेकिन उसका प्राइस थोड़ा ज़्यादा है। इसका फीचर्स लगभग सेम है Epson L eight zero five के तरह, इसके अंदर आपको एक्स्ट्रा फीचर्स जो मिलेगा वो ए थ्री पेजेस प्रिंट का ऑप्शन आपको मिल जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, अगर आप मार्केट में से एप्सन का photo printer ख़रीदने जाओगे तो वहाँ पर आपको बहुत सारा एप्सन का और भी मॉडल दिखाई देगा, जिसके अंदर आपको इनबिल्ट स्कैनर भी मिल जाएगा। लेकिन वो printer आप फ़ोटो के लिए अगर लोगे तो आप दिक्कत में पड़ जाओगे, क्योंकि वो डॉक्यूमेंट्स printer है। उसके अंदर से अगर आप फ़ोटो निकालोगे तो उस फ़ोटो में बहुत सारा ग्रेन और नॉइज़ आपको दिखाई देगा। वो फ़ोटो का क्वालिटी भी उतना अच्छा नहीं होगा। उस printer से आप अगर फ़ोटो निकाल के कस्टमर को दोगे तो कस्टमर सेटिस्फाई नहीं होगा और आपके पास वो फ़ोटो फेंक के चला जाएगा। तो बेहतर होगा अगर आप photo printer लेना चाहते हो तो आप स्कैनर यूनिट अटैच्ड वाला जो printer होता है उस printer को चूज बिल्कुल ही मत कीजिए। और एक बात फ्रेंड्स, printer ख़रीदने के बाद printer का हेड को सेव रखने के लिए कुछ चीज़ों का आपको ध्यान में रखना होगा, क्योंकि printer का हेड का प्राइस printer का प्राइस से आधा होता है। एक तो printer ख़रीदने के साथ साथ आप printer का एक कवर ख़रीद लीजिए। जब printer यूज नहीं होगा तो उस कवर को आप printer को ढक के रख दीजिए, क्योंकि printer के अंदर अगर डस्ट जाएगा तो printer printer को हानि पहुंचा सकता है। और एक बात आप ध्यान में रखिए, printer के अंदर कीड़े मकोड़े, चूहा इस तरह का कुछ चीज़ जैसे ना घुस पाए, इसलिए इसके अंदर आप नेफ्थलीन का गोली रख दीजिए। दूसरा जो बात, मार्केट में से जब भी आप इंक खरीदोगे तो ओरिजिनल इंक खरीदना। थोड़ा बहुत पैसा बचाने के लिए आप मार्केट में से या फिर ऑनलाइन डुप्लीकेट इंक आप बिल्कुल ही मत खरीदिए। तीसरा जो बात है, अगर आपके पास photo प्रिंट का बहुत सारा काम है तो आप थोड़ा-थोड़ा करके उसको प्रिंट कीजिए, एक साथ आप प्रिंट में मत लगाइए। और लास्ट जो बात है वो Epson L eight zero five के लिए है। जैसे कि मैंने बताया, इसके अंदर से आप pvc tray लगाकर pvc card print कर सकते हो, तो ये बात सही है। लेकिन मेरा सलाह मानो तो इसके अंदर से आप सिर्फ ग्लॉसी पेज फ़ोटो का ही प्रिंट लीजिए, pvc card का प्रिंट बिल्कुल ही मत लीजिए, क्योंकि pvc card print से ज़्यादा से ज़्यादातर हेड डैमेज हो जाता है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको photo printer लेना है तो मेरा सलाह मानो इन तीनों printer में से आपका बजट अगर थोड़ा कम है तो कुछ दिन वेट करके आप Epson L eight zero five ले लीजिए, क्योंकि पहले तो इसका प्राइस जो ज़्यादा लगता है वो सही है, लेकिन इसके अंदर जो आपको इंक दिया जाता है उसमें से ही जितना प्रिंट आएगा उससे ही आपका printer का कॉस्ट वसूल हो जाएगा।